का नाम है वोग एनर्जी थेरम की बात चल रही है तो देखो वोग दन बाई ओल दा पोर्स इस इकोल टू क्या होता है चेंज इन काइनिटिक अनर्जी क्या बोलेंगे जैसे मालो मैंने मैं लेकर आया था 10 जूल अब मेरी एनर्जी हो गगई है रिख आल पक्क साओ ओल गया है कि इस चलिंटिक पांच भांछ इसका मतलब क्या हो गया पांच किंसे व्याइन लिखते चला है कि क्या हम लोग बोल रहा है कि work done by all forces by all forces is equal to change in kinetic energy मैंने आपको example देके समझा दिया कि मालो हमारे पास कितना था 10 joule था और अब मेरी energy बची है kinetic energy 5 joule इसका मतलब 5 कहां गया तो 5 काम ने काम कर लिया अब हम इसी बात को प्रूफ करना चाहते है कि कैसे तो हम बोलेंगे देको work done is equal to होता है integration of torque into theta क्योंकि work done का आपने और formula पढ़ा है force into displacement तो angular वाले कहानी में force को हम क्या बोलता है torque और displacement को हम क्या बोलता है d theta तो work done is equal to क्या हो गया tau into d theta क्योंकि छोटा छोटा ठीटा को जोड के हम बनाएंगे complete work ठीक है आपने बोला टॉर्क को हम यह लिख सकते हैं कि i into alpha और साथ में क्या गया d theta फिर से इसका integration करेंगे integration कहा से कहा तक होगा तो हम बोलेंगे theta 1 से लेके theta 2 तक होगा यह हो गया work done अच्छा क्या हमारे पास आई जो है अच्छा हम बोलेंगे alpha जो है क्या मैं उसको d omega by dt लिख सकता हो आपने पढ़ा है न कि alpha is equal to a is equal to velocity by time होता है अगर हमको बोलना है तो हम चोटा सा भी ले सकते हैं चोटा सा velocity divided by चोटा सा time है क्या हम alpha is equal to इसी चीज़ को ऐसा लिखेंगे यहां पर लिखेंगे is equal to क्या हो गया d theta फिर हम बोल रहे है कि i d omega और d theta by dt क्या होता है angular displacement divided by time क्या बनता है तो omega बनता है हम बोलेंगे i omega d omega और यहां पर limit बदलेगा तो omega क्या ले रहेंगे हम बोलेंगे initial omega और omega कौन सा final अब बताए इसका integration क्या होगा हम बोलेंगे i omega square upon 2 आएगा और omega final minus यहां पर omega initial so finally आपके पास आ रहा है work 10 is equal to होगा कि 1 by 2 i और यहां पर हो गया omega final का square minus omega initial का square आप मुझे बताएए क्या आप इसको बोल सकते हैं कि half i omega final का square minus half i omega initial का square और देखो ध्यान से half i omega square क्या होता है final kinetic energy minus initial kinetic energy जिसको हम क्या बोलता है delta kinetic energy तो यह बात को हमने proof कर लिया कि work done is equal to क्या होता है तो change in kinetic energy को हम क्या बोलता है बोलो बात समझ में आगई कि आई है अगे अब चोटा सा इस पे question करते हैं फिर अपन conservation वाली बात पर चलेंगे चोटा सा यह question है वह value based question है मैं आपको लिख के बताता हूं question है कि if flywheel flywheel पता है न क्या होता है पता होगा है flywheel is rotating एक wheel होता है जो rotate करते रहता है rotating with initial with initial omega is equal to 60 radian per second ठीक है पुलता है it's a moment of inertia it's a moment of inertia about axis about axis is कितना दिया होए तो बोलता है 5 kg meter square फिर बोलता है कि due to friction of axle friction of axle it's it's stop in 5 minutes 5 minute में वो क्या हो गया रुक गया बोलता है work done बता दिजिए find work done by friction friction के तुरू कितना काम हुआ इस बात को आपको बताना है बोल देना पहले आपकी omega इतनी थी बार में omega 0 हो गया है तो work done is equal to क्या हो जाएगा i क्या बोलता हो half i omega final square minus omega initial square क्या बोलेंगे कि यहां पर आजाएगा अपने पास half i minus में आएगा और minus कोई मतलब नहीं होता है ठीक है क्योंकि work done क्या है scalar क्या है तो हम बोलेंगे initial कितना था आपने बोला omega omega 9400 9400 क्यास है half 5 60 9000 और 60 9000 9000 13 85 90 90 20 तो इस तरीके से आपको क्या मिल गया तो value-based एक question था यहां तक आपने लिख लिए तो आगे पर चली आई अगर आपने लिख लिए तो मैं लिखता हूँ conservation of conservation of mechanical energy mechanical energy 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 होती है इस बात को हम लोगो प्रूव करने रहे हैं हम बात कर रहा है हम बात कर रहा है mechanical energy इसका मतलब क्या हो गया इसका मतलब हो गया कि potential energy energy initial value is equal to potential energy final value kinetic energy final value कही होता है conservation of energy अच्छा ध्यान रखेगा यहां पर कुछ बाते हैं जिसको आपको ध्यान रखना है कि यह conserve कब रहेगा तो है कि when all forces are conservative when all forces are conservative अगर forces conservative है कभी यह कहानी होती है conservative force के बारे में आपको पता होगा क्या होता है conservative force बताओ तो क्या होता है conservative force ऐसा force जिसका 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 वॉक्डन जो है मतब ऐसा force जिसकी वज़्या से जो वॉक्डन है वो डिपेंड करता हूँ केवल क्या initial point से लेके final point उसके path पर डिपेंड नहीं करता हूँ इसको हम बोलता है conservative force कौन को आता है बहुत सारे forces ठीक है बस आपने जो पढ़ा है एक उसमे frictional force पढ़ा है यह conservative नहीं होता है ठीक है तो आपने जितने type के forces पढ़ा है आपने gravity पढ़ा है आपने और कौन सा पढ़ा है electro stat पढ़ लिया अपने पढ़ा है gravitational gravity तो लिख दिया और कौन सा था है अपने spring force पढ़े थे tension वाला force पढ़ा था यह सब conservative force होता है कौन नहीं होता वह मैंने आपको बताई रिया कि non conservative में कौन सा आ गया में आ गया कौन सा तो हम बोलेंगे frictional और एक चीज़ ध्यान रखिएगा यह external force यहां पर कोई नहीं होना चाहिए external force should be 0 external force क्यासा होना चाहिए बाहर से कोई force नहीं लगना चाहिए नहीं तो उसकी वज़ा से जो work done है वो disrupt करेगा तो इसका मतलब क्या हो गया work done by external force should be 0 अगर यह सब कहानी होगी तभी यह कहानी वैलिड होगा हमारे पास एक rod है rod का मास होई m और length कितनी है l है ठीक है और क्या बोलेंगे तो बोलता है कि इसको हम release कर दिया है गिरने के लिए allow कि अब यह क्या होगा नीचे गिर जाएगा नीचे गिरेगा मतलब कैसा position हो जाएगा इसका ऐसा ऐसा बन जाएगा यहां पर आजाएगा तो बोलता है अगर जब यहां पर आएगा तो आप हमको बताईए कि work done कितना होगा चलो तो conservation of force लगाए conservation of energy लगाएगी conservation of energy हम बोल रहे हैं कि बीटा conservation of energy में wi और यहां पर आगया ki is equal to uf plus kf होता है आपने बोला कि हम तो starting में इसको पकड़के रखेते हैं तो हमने क्या बोला कि इस पे कोई potential energy नहीं है और कोई kinetic energy भी नहीं है बाद में finally जब यह यहां पर पहुंचा होगा ठीक है जब यह यहां पर पहुंचा होगा तो इसका center of mass कहां पर यहां पर center of mass देखो कितने height पर आ गया L by 2 height पर आ गया आप देख पारे हो यह माल लिजे यह initial point है अब इसकी height कितनी हो गई है यह height है L by 2 यहां से यहां तक कितनी height है L by 2 तो हम बोल रहे हैं कि formula होता है MGH H मतलब L by 2 अच्छा दूसरा चीज है कि इसकी kinetic energy कितनी होगी तो हम बोलेंगे इसकी kinetic energy ध्यान रखेगा यह जो L है बेटा क्या यह नीचे है जो reference point है उससे नीचे है तो नीचे height को हम क्या बोलता है minus L by 2 अगर यह उपर होता तो L by 2 बोल तो minus L by 2 लिखेगा तो हमने यहाँ पर minus लिख दिया kinetic energy का formula होई होता है half I omega 2 है अब आप यहां से निकाल लो यहां से omega की value आप से बोलाता निकालने के लिए find omega क्या पुछाता आप से omega कितना होगा तो चलिए देखते है अपने बोला कि यहां से ऐसे होगा यह इधर move कर जागा तो हम बोलेंगे M G L by 2 और half I I कितना होगा तो होता है बता हो तो rod का rod का अगर आप एक point से यहां से गुमा रहे हो तो inertia कितना होता है Ali बताया था omega square omega square omega square mm यहां से एक कट जाएगा L भी साहद एक कट जाएगा अब आप देख लो कि omega की value कितनी आती है 222 भी कट कर देते है 222 भी कट हो गया omega square is equal to क्या आजाएगा तो हम बोलेंगे 3g upon 3g upon L omega is equal to root of 3g upon L यह किसकी value आगई omega आपसे omega पूछा तो मालो आपसे work done पूछ लिया होता तो क्या बताते है work done बताते है initially kinetic energy 0 थी बात में kinetic energy half i omega square हो गया है तो work done is equal to be half i omega तब तक मैं डाइग्राम होगरा बनाता हूं हमारे पास mass है capital M एक्रपेश मालम बता है for no slipping between pulley and rope the system is release find the velocity velocity find the velocity of block M total M when it has fallen through height h has fallen through height h m g x kinetic energy formula क्या हो जाएगा kinetic energy का formula क्या हो जाएगा अब हाफ माइनस अब माइनस यहाँ पर यहाँ पर माइनस यहाँ पर हाफ हाफ आई हाफ हाफ आई और क्या आगया तो हम बोलेंगे omega क्यों कि पुली गुम रहा है पुली में भी क्या होगा energy होगी वहाँ पर भी work done करने की समता है अच्छा आप बोलोगे सर्फेस पर रखा हुआ था उसका अगर मैं यह भी तो बोल सकता हूं कि अगर वह हाइट यहां पर आज़ा अगर पुली भी starting में वाल लीजेए मास यहां पर था दोनों का दोनों की हाइट किती थी X थी तो हम बोलेंगे कि यहां पर भी माइनस capital M G और X आना चाहिए नहीं लगता है ऐसा अब आप कर सकते हैं यहां से आपको calculate करना है ध्यान रखिएगा ठीक है चलो करते है calculate यह X वाला variable अपने को परिशान कर रहा है यह M और M यह चेक कर लेते हैं नहीं क्या बोला कि यहां पर capital mass है यहां पर small mass है V square अगर यहां से हाँ ठीक है चलो कोई नहीं V square common ले लो पतलब यहां से बाकी को इदर बेजो यहां पर आ रहा है M G X यहां पर आजागा plus M G X और और कौन सा माइडस नहीं उदर जाके plus हो गया M G H capital M के साथ अगर बहुत close आ जाए तो हम सायर इन दोनों को cut कर सकते हैं ध्यान रखना हमेशा नहीं अगर दोनों की values बहुत close है तो तो हमने अपनी simplicity के लिए बोल दिया कि if this is close then क्या हो जाएगा दोनों चीज़े cut जाएए और आपके पास आप क्या बचेगा आपके पास बचेगा M G H माइनस हाफ I omega square 2 सामने चला जाएगा multiply होने करिए और नीचे डिवाइड में क्या जाएगा M plus small m is equal to V अब आप V square है आपसे क्या पुछाता V square पुछाता omega को omega को बदला जासकता है अब यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर पुट करो और वहां से भी की value को और modify किया जासकता है मैं यही पहला के छोड़ दे रहा हूं मैं बोल रहा हूं अगर आपको इतना कुछ दे ही दे तो omega ही निकाल लो omega is equal to r omega होता है omega is equal to v upon r तो omega आप वहीं से put कर लो यहां पर यहां पर modify करके value निकाल लो कर पाओगे कि अभी डिक्कत होगी है यह omega को modify करना आएगा बोलो भाई बोलो ओके तो हम लोग मान के चलते हैं कि यहां पर अपना rotational motion यहां पर हमने complete किया इसके आगे की कहानी में अब हम लोग देखते हैं आपको questions बहुत सारे करने पड़ेगा इसके ध्यान दीजेगा जब आप सवाल करें तो आप उसमें हुलाजमत जाएगा जिसमें जिसमें rolling वाला part आजाए rolling वाला part आएगा तो आपर skip करके चलिए